आपका स्वागत है आज मैं आपके संग शेर करने जारी हूँ यह बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट स्पोंजी टूटी फूटी एगलस टी टैम केक इसको आप बना के अपनी चाय को और भी ज्यादा टेस्टी और मज़ेदार बना सकते हैं इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान ह यह सबको पसंद भी आएगा के तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं यह एगलस टूटी फूटी टी टैम के रेसिपी पसंद रहे हैं लाइक शेर और कमेंट्स कर देना चैनल पे नएया है तो सबस्क्राइब करके बैल आकन को हिट करना ना भूलना तो यहां पर सबसे प मैदा डालके इसको अच्छे से मैदे में कोट कर दे रही हूं इसका रीजन यह है कि हमारी प्रूटी प्रूटी हमारे केक बटर में अंदर बेख होने के बाद श्रिंक नहीं होंगी और नीचे बैठ नहीं जाएंगी तो यह रेडी हो गई है इसको हम साइड ड़ेंगे और इसी में में डाल रही हूं हाफ का फ्रेश कर यह मेरे घर का जमाया हुआ दही है आप चाहे तो मार्केट का भी दही उसकर सकते हैं और दही जो है वो रूम टेंपरेचर पर होनी चाहिए इस बात का आप खास दियान रखे और पांच मिनट तक ऑईल और दही को हम अच् रूब थर्ड कप पाउडर शुगर आप अपने घर की नौर्मल चीनी को मिक्सी ग्रेंड़ जार में पीस के पाउडर बनाके इसमें यूज कर सकते हैं और मीठा अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं अगर आपको जादा मीठा पसंद है तो एक-दो चमज इसमें और आट के साथ भास इसको हलका साम मेक्स कर लेंगे जिसरी अच्छी से इसमें मिल जाए घुल जाए तो अब मैं इसमें ड्राइ इंग्रिजेंट एड करूंगी उसके लिए सबसे पहले छानने के लिए छणनी रख लिए है एक कब डाल दिया है नॉर्मल मैदा उसके उपर डाल नही मिल सूरण है नहीं हूं एक टीस्पून बेकिंग पॉडर वाफ टीस्पून बेकिंग शुडर सूडर टू टीवल स्पून मिल्ट पाउदर लेना है आपने डेइरी वाइट न पाउडर आपने नहीं लीना है तो अब इन सबको भी हम अच्छे से इसमें चान देंगे अच स्पैचुला की मदद से मैं इसे cut and fold method से mix कर दूंगे mix करते समय आपने cut and fold method को apply करना है देखे कुछ इस तरह के से round लेके उसे बीच में cut करके अंदर की तरह इंसर्ट करना है फिले प्रोसेस आप रुपीट करते रहें तो पहले हम अच्छे से हमारे ये जो बैट इंग्रीजिंट था उसके साथ हमारे dry ingredients को मिला लेंगे अच्छी तरीके से तो अच्छी तरीक से मिलाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ गॉन फोड का room temperature पे milk लेकिन इसे मैं अभी आधा डाला है और ये आपको जो oil जासा दिख रहा है friends ये मैंने oil वाले cup में ही इसको ले लिया है तो oil इसको पर देख रहा है दूद था मैंने इसमें डाल दिया है लेकिन अभी मुझे जो हमारा बैटर है वो थोड़ा से dry लग रहा है तो मैंने इसमें 1 tablespoon milk डाल दिया है ताकि मैं इसकी बैटर की consistency को adjust कर सुकूँ तो बैटर की consistency आपको मैं फाइनल में दिखाऊंगी कि किस तरह किसे होना चाहिए अब इसमें 2 tablespoon डाला है आप इससे थोड़ा सा पतला रखे अब इसमें हमारे टूटी फ्रूटी जो हमने पहले से राडी करके रखी इसको मिला देंगे अच्छे से जादा ओवर मिक्स नहीं करना है इस बात का आपको ध्यान रखना है अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 teaspoon fresh lime juice सिर्के का इस्तमाल नहीं कर रही हूं और अब इसको ज्यादा हमें बीत नहीं करना है ज्यादा मतलब मिक्स नहीं करना है तो इस तरीके से बास इसे हलका सा मिक्स कर दे और हमारा जो बैटर हो बहुत ही ज्यादा light and fluffy हो जाता है हमारा क अब यहां पर मैंने ले लिया है 6 इंच का केक टीन और इसे मैंने oil से grease करके नॉर्मल मैदे से dust करके अच्छे से coat कर दिया है और आप जाहें तर बटर पेपर का इस्तमाल कर सकते हैं इसमें हमारा सारा बैटर डाल देंगे तो अब इसको डालने के बाद मैं अच्छे से इस अब मैं इसमें उपर से स्प्रेंकल कर रहे हूं थोड़ी सी मिक्स टूटी फूटी यह तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद होती है पच्छों को तो यह बहुत जादा पसंद होती है तो इसको आप डाले उपर से आप जादा डाल सकते हैं मैंने इसे बस आपनी पेस के अक पंद्र मेरा केक अच्छे से बेख हो गया है आप देख सकते हैं इसे बड़िया तरिके से हमारा एक केग अगलस केक पन के रेडी हो गया है आप डाल के मैं चेक कर रही हूं कि हमारा ज़ग केक है बदूरकुल पॉफेक्ट बेख हुआ है क्योंकि हमारी नाइप क्लीन आई अब मैं इसे एक कपड़ी की मदद से ठक की रख देती हूँ जब तक ये पूर्ते के से ठंडा ना हो जाएंगे हमारा केक अच्छे से ठंडा हो गया है और ठंडा होने के बाद ही हम इसे डी मोलड करेंगे तरीके से लूज कर दे होुँ जिसे हमारा जो केक है भी बहुत अची तरीके से दीमोड हो जाएगा और इसे मैं रख जाती हूँ इस टर्निंग टेवल पर मैंने रखा है आपके से भी प्लेट पर रख सकते हैं और आप देख सकते हैं मैं इसे प्रेस कर रही हूँ यह फिर से दबने के बाद उपर अपनी शेप में पापस आ जा रहा है That's mean हमारा जो टी टेम केक है यह बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, फलफी और पिलेशेस बना है अब मैं आपको इसको काट के भी दिखा देती हूँ ताकि आप लोग भी इंजॉइ कर पाएं इस केक को बना के देखिए कितना सॉफ्ट, फलफी, स्पॉंजी है खाने में भी सच मुझी बहुत ज़्यादा टेस्टी रगता है साथी साथ आप इसे अवन में, कड़ाई में, कुकर में, चाहे तो किसी भी पतीली में बना सकते हैं मैंने आज अवन का यूज़ करके बनाया है तो चले ज़रा देखें ऐसे और नस्दिक से कि ये केक किस तरी के से बना है बेख सकते हैं सूप जाली है इसके अंदर और कितना स्पॉंजी है दवा रही हूं फिर से अपने शेप को ये होल्ड कर ले रहा है इसका मतला हमारा जो केक है वो सच मुझ बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है और पॉफक तरीके से बेग भी हुआ है तो आप भी ट्राइ करें इस केक की रेसिपी को ये सच मुझ बहुत इजी है आसान है अगर आपको आवन माइक्रोवेव कन्वेक्शन आवन में नहीं बनाना है कड़ाई में बनाना है प्रेशर कूकर में बनाना है तो उसके लिए आप मुझे कमेंट्स करें मैं आपको उस झाल